नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Filmy Vani पर। दोस्तों, आपने अभिषेक बच्चन की फेमस लाइन तो सुनी होगी कि एक आइडिया जो बदल दे आपकी दुनिया। ठीक वैसे ही आज की तारीख में हम कह सकते हैं सिर्फ एक फिल्म जो बदल देगी इंडस्ट्री की पूरी इमेज। दोस्तों, भारतीय सिनेमा में पिछले दो तीन सालों में एक एक्सपोनेंशियल चेंज देखने को मिला है। हिंदी फिल्मों की मोनोपोली एक तरह से खत्म हुई है और देश की हर छोटी बड़ी इंडस्ट्री कुछ बेहतर ट्राई कर रही है। इवन सभी के पास अवसर की बराबर संभावनाएं हैं। इसे भारतीय फिल्म इतिहास की क्रांति समझा जाएगा, क्योंकि कोविड के बाद ऑडियंस का माइंडसेट एकदम से बदल चुका है। ऑडियंस सिर्फ अच्छा कंटेंट देखना चाहती है। फ़र्क नहीं पड़ रहा कि फिल्म किस रीजन से आई है, किस भाषा की फिल्म है और फिल्म का हीरो कौन है। अगर फिल्म की कहानी अच्छी है, टेक्निकली वेल मेड है और फिल्म का भाव अच्छा है तो देश के हर जगह के लोग फिल्म को हाथों हाथ लेने को तैयार हैं। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि बस एक फिल्म और आपकी इंडस्ट्री की किस्मत पूरी तरह से चमक जाएगी। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे देश में बहुत सारी film industries हैं और उसमें साउथ की इंडस्ट्रीज़ को अच्छा खासा नेम और फेम ऑलरेडी मिल चुका है। मगर इसके अलावा और भी इंडस्ट्रीज़ हैं जैसे कि मराठी, गुजराती, बंगाली, आसामी, उड़िया। ये अपने में तो अच्छा कर रही हैं, मगर इन फिल्मों के दायरे सिर्फ अपने स्टेट तक ही सीमित थे। लेकिन अब इन इंडस्ट्रीज के पास भी लैंग्वेज बैरियर को तोड़ने की प्रॉपर संभावनाएं हैं सिर्फ एक फिल्म से। लेकिन वो फिल्म Daman जैसी होनी चाहिए। दोस्तों, Daman फिल्म ने अपनी Odia इंडस्ट्री की positive image pan India level पर प्रेजेंट किया है। ऐसी ही बेहतरीन फिल्म अगर हर इंडस्ट्री में बनेगी तो डेफिनेटली लोग सपोर्ट करेंगे। इसके अलावा हमारे देश में कई इंडस्ट्रीज ऐसे भी हैं जो अपने कंटेंट के लिए काफी ज्यादा बदनाम हैं। दोस्तों, ये इंडस्ट्रीज भी इस फिल्मी क्रांति में बेहतरीन फिल्में बनाकर अपनी इमेज और इंडस्ट्री के फ्यूचर को बेहतर कर सकते हैं। ज़्यादा दूर नहीं, Daman से पहले Odia इंडस्ट्री की हालत भी बहुत अच्छी नहीं थी। यूथ ने खुद उड़िया फिल्मों को देखना बंद सा कर दिया था। फिल्मों में ओरिजिनलिटी की कमी हो रही थी। साथ ही साथ साउथ और बंगाली फिल्मों के रीमेक का चलन काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है। बीते दो दशकों में ओवर the top action और ढिंचैक सॉन्ग का क्रेज बढ़ा, वहीं उड़िया का सोलफुल म्यूजिक का स्तर भी नीचे गिर गया था। फिल्में टाइम के अकॉर्डिंग खुद को बदल नहीं पाई और शायद यही वजह थी कि ये फिल्में यूथ को टारगेट नहीं कर रही थी। इनफैक्ट आपको बता दूं, अस्सी और नब्बे के दशक में उड़िया फिल्मों का अपना एक स्टैंडर्ड था। पहले के टाइम में गानों में एक सोलफुलनेस हुआ करती थी। जो उड़ीसा से हैं वो इस पॉइंट को काफी अच्छे से समझ सकते हैं। उड़ीसा एक कल्चर हेरिटेज है और यहाँ का कल्चर हमेशा से रिच रहा है। ये सब कुछ पुरानी उड़िया फिल्मों में था जो धीरे धीरे अर्ली टू थाउजेंड के बाद खत्म सा होने लगा। इनफैक्ट अभी भी कमर्शियल सिनेमा का चलन अपने जोरों पर है, मगर इस बीच Daman ने जो एग्जाम्पल सेट किया है शायद वो आने वाली उड़िया फिल्मों को एक नया रास्ता दिखाएगी। दोस्तों, Daman फिल्म Odia इंडस्ट्री की मील का पत्थर साबित हुई है, जिसने वाकई में कुछ बहुत बेहतरीन कर दिया है। Daman बेसिकली एक सोशल ड्रामा फिल्म है जिसको रियलिस्टिक अप्रोच और उड़ीसा की कल्चरल वैल्यूज को रखते हुए बनाया गया है। ये फिल्म एक डॉक्टर की जर्नी बताती है ऐसा डॉक्टर जिसकी पोस्टिंग ऐसी जगह पर हुई है जहां के गांव डेवलपमेंट की लाइन से कोसों दूर हैं। ये गांव पूरी तरह से कटआउट हैं और मलेरिया से ग्रसित हैं। मलेरिया से ज़्यादा लोगों को अंधविश्वास में विश्वास है। ऐसे में डॉक्टर कैसे लोगों को मेडिकल की ओर शिफ्ट करेगा और कैसे वो नक्सलाइट से डील करता है, ये सब कुछ बड़ी ही संवेदनाओं के साथ दिखाया जाता है। दोस्तों, ये फिल्म सीधा दिल को टच करती है। उड़ीसा की संस्कृति, कल्चर और जड़ों से जुड़ाव इस फिल्म में साफ तौर पर दिखता है, जो इस फिल्म को डेफिनेटली एक मास्टरपीस फिल्म का टैग देता है। Daman बहुत ही जल्द हिंदी में रिलीज होने वाली है। मात्र पचानवे लाख के बजट में बनी ये फिल्म ऑलरेडी करोड़ों कमा चुकी है। दोस्तों, जिस तरह की डिमांड हिंदी बेल्ट से निकल कर आई है, उससे तो यही लगता है कि ये फिल्म हिंदी बेल्ट में भी बहुत अच्छी कमाई करने वाली है। Daman एक लेसन भी है छोटी film industries और छोटे मेकर्स के लिए, जो इस फिल्म की सफलता से बहुत कुछ सीख सकते हैं। दोस्तों, इस फिल्म ने बताया कि पैन इंडिया पर पॉपुलर होने के लिए ये जरूरी नहीं है कि आपको बड़े बजट की आवश्यकता हो। ये भी ज़रूरी नहीं है कि फिल्म के लिए बहुत अच्छे वीएफएक्स की ज़रूरत हो। फिल्म रियल लोकेशन पर भी शूट हो सकती है और Daman इसका फाइनेस्ट एग्जाम्पल है। कमर्शियल सिनेमा और एक्शन फिल्मों से निकलकर हम रियलिस्टिक अप्रोच के साथ फिल्में बना सकते हैं जिनका अपना इम्पैक्ट पूरे इंडिया पर पड़ेगा। और ख़ास बात यह है कि ये फिल्में कम बजट में भी बन जाती हैं। हमें बड़ा बजट, वीएफएक्स और हॉलीवुड से कम्पीट नहीं करना, हमें अपने कल्चर को आगे बढ़ाना है और अपनी संस्कृति को पैन इंडिया पर प्रेजेंट करना है। अगर हर इंडस्ट्री अपने कल्चर को लेकर चले तो बहुत अच्छा कर सकती है। दोस्तों, जिस तरह बाहुबली ने रीजनल फिल्मों को पैन इंडिया लेवल पर सक्सेस दिलाई, ठीक उसी तरह Daman छोटी फिल्मों के लिए आईने का काम करती है। मैं ऐसा मानता हूं कि Daman फिल्म के बाद हर इंडस्ट्री अपने कंटेंट पर फोकस करना शुरू कर देगी। मीनवाइल ये सब देखकर मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगता है कि इंडियन सिनेमा इतनी खूबसूरती के साथ आगे बढ़ रहा है। तो दोस्तों, ये रहा आज का हमारा एक स्पेशल वीडियो। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।